हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? I hope so you are doing great in your studies and you all are well. बच्चों, अक्सर कंसर्न होता है आप सभी का कि हम पढ़ाई तो बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं, हमें पूरी उम्मीद थी कि हम एकदम हीरो लेवल के मार्क्स लाएंगे, 600 प्लस मार्क्स हमारे आ जाएंगे, क्योंकि हमारी पढ़ाई भी ऐसी है। अक्सर हाँ टीचर्स को भी एक्सपेक्टेशन होती है कि ये बच्चा तो बहुत अच्छा करने वाला है, बट अनफॉर्चुनेटली उस तरह से मार्क्स हमारे नहीं आ पाते हैं जैसा हमने पढ़ाई करी है, जैसी हमारी प्लानिंग थी। तो ऐसा बहुत सारी चीज़ें हैं बेटा जो आप मिस्टेक करते हो during your examination, during your NEET exam, centre पे, सेंटर से थोड़ा पहले जो सारी चीज़ें से आप सराउंडिंग रहते हो, जो सारी चीज़ें आप करते हो वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है आपके मार्क्स के लिए। पढ़ाई तो बहुत ज़्यादा है, प्रियोरिटी है कि भाई पढ़ाई क्या की है, क्या पढ़ा है, किस तरह से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है, सारी चीज़ें सबसे पहले है आपके लिए। लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी सेकेंडरी चीज़ होती है जो एक बच्चे को अपनी प्रिपरेशन के दौरान, प्रिपरेशन के बाद जब वो एग्ज़ाम देने पहुंचता है तब भी उसको ध्यान रखनी चाहिए, वो सारी चीज़ें होती है। तो आज हम सब चीज़ें डिस्कस करेंगे कि आप जब घर से निकलते हो, घर से निकलते वक्त जब एग्ज़ाम के लिए पहुंचते हो तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान ज़रूर से ज़रूर रखना चाहिए ताकि मार्क्स इन्हेंस कर सको, मार्क्स के अलावा भी आप अपना अटेंशन, अपनी फुल एनर्जी को उस पेपर में लगा सको। फिर तो भगवान की मर्जी है और आपकी मेहनत है, जो आपने मेहनत करी है बेटा उसका फल तो ज़रूर मिलता है, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हैं जिसको हमें अवॉइड करना चाहिए। तो आज अपन यही डिस्कस करेंगे बेटा कि आपका जो नीट का एग्ज़ाम है, जो नीट का पेपर है आप देने जाते हो, उसको क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए या क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, उस तरह से अटेम्प्ट करना है। ठीक है, तो बहुत ध्यान से बेटा मेरी बातें सुनना और इसको अडेप्ट करने की कोशिश भी करना। क्लियर? फिर उसके पहले बेटा हमारी बैच है, that is our Prahar batch, Prahar 2.0 बेटा, जिसमें हम आपको ऐसे ही सारी चीज़ों से सराउंडिंग रखते हैं, ऐसे ही सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं, कॉन्सेप्ट्स पढ़ाते हैं, जिसमें लाइव क्लासेस होती है बेटा, एकदम ज़ीरो लेवल से लेकर टॉप लेवल तक के लेक्चर, लाइक बहुत बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी, बहुत टफ कॉन्सेप्ट्स भी जो बच्चे को टफ लगते हैं, इन सारी चीज़ों की लाइव क्लास में प्रैक्टिस कराते हैं, जिसमें बेटा आपको स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाता है, एक परफेक्ट स्टडी मटेरियल, जिसमें एनसीईआरटी, अगर हम बायोलॉजी की बात करें तो एनसीईआरटी लाइन टू लाइन होती है। दूसरा बेटा डाउट सेशन भी चलते हैं और आपके क्रैश कोर्सेज भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो रहे हैं इसी बैच में। ओके, आपको ये हमारी प्यारी सी टीम है जिसमें सर आपको बॉटनी पढ़ाएंगे, मैम आपको केमिस्ट्री पढ़ाती हैं, sachin sir आपको फिजिक्स पढ़ाते हैं और मेरा आपको पता है मैं जूलॉजी पढ़ाती हूँ। ठीक है, प्रहार 2.0 बेटा अगर आप SSP 40 कूपन कोड लगाओगे तो आपकी जो प्राइस आएगी वो 4800, बहुत ही नॉमिनल प्राइस में बहुत शानदार तरीके से आपके साथ जुड़ के प्रिपरेशन कराने के लिए हम बिल्कुल रेडी हैं। करना क्या है आपको, class 24 app Download करना है, अपने Batch को सेलेक्ट करना है और हमारे साथ जुड़ जाना है। बेटा कोई भी क्वेरी होगी तो दिया हुआ नंबर था, वहाँ ज़रूर कॉल करना। और अगर आपको सिर्फ नोट्स की नीड है कि हमें सिर्फ नोट्स चाहिए, डेली अपडेट चाहिए, ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी चाहिए, तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको स्कैन करके हमारी प्यारी की फैमिली के साथ जुड़ जाइए। ओके, चलो बेटा आप डिस्कस करते हैं जो हमें समझने की ज़रूरत है। ठीक है, देखो सबसे पहली बात जो होती है ना, क्या होती है कि अक्सर बच्चे सोचते हैं कि हम बहुत कम खा के जाएंगे, खाना जो है बहुत कम खाएंगे ताकि हमारे वहाँ नींद ना आए। ठीक है, ऐसा होता तो है, लेकिन ये ध्यान रखना है कि किस तरह का फूड आप इंटेक कर रहे हो। कुछ ना कुछ खा के ज़रूर जाना है आपको, क्यों? ताकि ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस पड़ी है, एनर्जी तो फूड से ही मिलेगी। तो अक्सर बच्चे, कुछ बच्चे ऐसी, ऐसी गलती करते हैं कि हमें कुछ नहीं खाना, एग्जाम के टाइम के पहले बिल्कुल शांत रहना है, खाएंगे नहीं ताकि हमारी एनर्जी यूटिलाइज ना हो। तो ऐसा चीज़ें नहीं करनी है आपको। एक हेल्दी फूड, एक लाइट फूड लेके ज़रूर जाना है। लेके मतलब इंटेक करके, वहाँ लेके नहीं जाना, इंटेक करके जाना है ताकि प्रॉपर एनर्जी, प्रॉपर माइंड आपका चल सके, उस पेपर को करने में जो एनर्जी लगेगी वो चल सके। ध्यान रखना है, लाइट सा फूड लेना है, पहली बात थी ये। दूसरी बात है बेटा आपकी, check things which is necessary. क्या मतलब है? चेकलिस्ट बनती है ना, कोई भी इंपॉर्टेंट काम आप करते हो तो आप देखते हो ना, हाँ ये हो गया, हाँ ये रख लिया, हाँ ये रख लिया। जब याद करो बचपन में स्कूल के जाते थे तो उस बैग में टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, टाइम टेबल क्यों बना था, वही आपकी चेकलिस्ट है कि हमने ये भी रख लिया, हमने एडमिट कार्ड रख लिया, हमने जो है पेन्स रख ली, हमें जो जो चीज़ों की ज़रूरत है हमने वो सारी चीज़ें रख ली। तो इसको बोलते हैं चेकलिस्ट। मतलब कोई भी काम, कोई भी डिफिकल्ट से डिफिकल्ट काम आसान हो जाता है जब आप एक चेकलिस्ट बनाते हो। लाइक आपको पता होता है कि हमें ये करने जाना है, इसके लिए नेसेसरी थिंग्स क्या है, एक रिमाइंड करते जाते हो कि हाँ ये ये चीज़ें ज़रूरी है, ये चीज़ें रख ली। ये चीज़ आपको काम रखने में, पेशेंस रखने में हेल्प करती है। समझ में आया? क्लियर? दूसरी बात बेटा जो बहुत ज़रूरी है, be extrovert for some time. ये बात मैं अक्सर लगभग हर क्लास में बच्चों को बोलती हूँ, बेटा be yourself, be yourself at least for some time.
At least for some time बेटा। आप जब एग्ज़ाम टाइम जानते हो, जाते हो, आपके मम्मी पापा याद करो बचपन में यही बोलते होंगे कि एग्ज़ाम्स हॉल में एग्ज़ाम के थोड़े टाइम पहले जाओ ताकि ज़्यादा किसी से बातचीत ना करना पड़े। ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो कॉन्सेप्ट्स आप पढ़े रहते हो ना, वो अननेसेसरी टॉक करते वक्त सारे स्किप हो जाते हैं या डीमोरलाइज भी हो जाते हो। किसी बच्चे से आपकी बात हो रही है, आप उसने बोला मैंने तो ये ये पढ़ लिया, आपने बोला नहीं मैंने तो ये नहीं पढ़ा, तो थोड़ा सा डीमोरलाइजेशन फील हो जाता है। समझ में आया? तो ये चीज़ नहीं करनी है। या उन लोगों से भी डिस्ट्रैक्ट रहना है एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले, चाहे वो आपका ब्रदर हो, सिस्टर हो, चाहे वो आपका फ्रेंड हो, चाचा हो, चाची हो, जो आपको डीमोरलाइज करे, आपको देखना है आपकी एनर्जी को एग्ज़ाम टाइम में जो भी इंसान डिस्टर्ब करे उससे थोड़ी देर के लिए कट हो जाना है। ये चीज़ मैं बहुत इंपॉर्टेंट बोल रही हूँ, आपको इस बात को ध्यान रखना है कि जो भी आपको डीमोरलाइज करे, जो भी आपको डाउन करे कि पेपर बहुत टफ आता है, कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है, तुम कैसे करोगे, तुम तो पढ़ नहीं रहे हो, तुम्हारी तो प्रिपरेशन नहीं दिख रही है, तुम्हारे तो ये वो बहुत सारी चीज़ें, तो ऐसे लोगों से आपको कट ऑफ करना है बिल्कुल for some time, at least for some time exam के पहले, क्योंकि ये आपकी एनर्जी को डाउन करते हैं, आपकी प्रिपरेशन लेवल डाउन जाएगी। क्लियर? दूसरी चीज़ है बेटा डीप ब्रीथिंग। जब आप एग्जाम हॉल में पहुंच जाते हो ना, आप सीट पे बैठ गए या जा रहे हो एग्जाम हॉल में बैठ गए हो, ठीक है, कोशिश किया करो कि लंबी सांस लिया करो, लाइक दिस, लंबी लंबी सांस, डीप डीप ब्रीथिंग। क्यों बेटा? आपने ब्रीथिंग एक्सचेंज चैप्टर पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, उसमें बताते हैं कि ऑक्सीजन इनटेक हम ज़्यादा करेंगे ताकि हीमोग्लोबिन के साथ ये ज़्यादा जुड़ के एनर्जी कराएगा, मेटाबॉलिज्म बनाएगा, एनर्जी बढ़ाएगा। ऑक्सीजन ही तो जाता है सेल्स में और एनर्जी बनवाता है मेटाबॉलिज्म प्रोसेस करके। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको ऑक्सीजन इनटेक करना है ताकि आपकी जो थोड़ी बहुत थकान होती है, जो थोड़ा बहुत स्ट्रेस लेवल होता है, एनर्जी डाउन फील करते हो, वो सारी चीज़ें बैलेंस मोड में आ जाए, सही तरीके से चल जाए, आपकी बॉडी को एनर्जी, आपके माइंड को एक्टिव कर दे, आपको रिलैक्स कर दे, आपके अंदर पेशेंस और कामनेस उस टाइम आ जाए। तो ध्यान रखना, कोई भी कंडीशन हो, सिर्फ ये एग्जाम ही नहीं, आगे लाइफ में आपके कोई भी कंडीशन हो जिसमें आपको डिफिकल्ट फील हो रहा है, जिसमें आपको डर लग रहा है, आपको लग रहा है कैसे होगा, घबराए हुए हो आप, तो उस टाइम क्या करोगे, कोशिश करो डीप ब्रीथिंग करो। पॉसिबल हो तो आंख एक दो मिनट बंद करके डीप ब्रीथिंग करो, आपका सारा का सारा कॉन्सेंट्रेशन दोबारा से वापस आ जाएगा। देखो ये सारी बहुत छोटी छोटी बातें जो अक्सर आप सबसे सुनते हो, एक कान से सुनते एक कान से निकाल देते हो, बट आज मैं आपको इसीलिए शेयर कर रही हूँ कि सारी चीज़ों को कलेक्ट करो, समझो, देखो विद प्रैक्टिकली कि भाई इसका ये चीज़ होता है। इसका ये प्रैक्टिकल एनालिसिस है जो आप बायो में पढ़ते हो, जो आप अलग अलग सब्जेक्ट में पढ़ते हो। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ ताकि सब चीज़ों को आप अडॉप्ट करो, एटलीस्ट उन चीज़ों को तो अडेप्ट करो जो आपको सख्त ज़रूरत है, ठीक है। डीप ब्रीदिंग तो हर एक बच्चे को करना चाहिए उसी कंडीशन में जब वो पैनिक हो, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर करना, क्लियर। ये चीज़ भी ज़रूर करना, थोड़ा सा कट ऑफ हो जाना उन लोगों से जो आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं। उसके बाद बेटा आप जब, आपको जब पेपर मिलता है ना, तो पेपर को थोड़ा सा स्कैन कर लिया करो। स्कैन मतलब क्या होता है कि आप पन्ने पलट के देख लो कि मान लो किसी भी लाइन में या किसी भी क्वेश्चन में मान लो कुछ मिसप्रिंट है, है ना, कोई पेपर ही नहीं है, ऐसा वैसे लगभग होता नहीं है, लेकिन कभी-कभी मिसप्रिंट की दिक्कत आ जाती है। आप बाद में देखोगे, आपको बाद में देखोगे तो आपको पैनिक हो जाओगे। क्यों? क्योंकि आप उस टाइम क्वेश्चन कर रहे होते हो, टाइम मैनेजमेंट कर रहे होते हो, प्रेशर होता है, तो बाद में आप पैनिक हो जाते हो। उस टाइम हो सकता है कि आपके जो इन्विजिलेटर है वो भी शायद आपकी हेल्प ना कर पाए और आपके पास इतना टाइम भी नहीं होता, फिर एक ही ऑप्शन बचता है कि उसको स्किप करके आगे जाओ। तो कोशिश ये क्या करो, जब हाथ में पेपर आए तो उसको एक बार स्कैन कर लिया करो। एक एक क्वेश्चन पढ़ने के लिए नहीं कह रही हूँ, बस एक बार हल्का सा देख लिया कि कोई चीज़ मिसप्रिंट तो नहीं है, कुछ पेपर मिसिंग तो नहीं है, सिर्फ इतना सा ध्यान रखा करो। ये हमारी ज़रूरत है, ये हमें करना पड़ेगा। समझ में आया? क्लियर? और आप इसमें किसी को ब्लेम भी नहीं कर सकते, ये आपको ही देखना है। समझ में आया? जब आपके पास पेपर हो जाए बेटा, सबसे पहले कोशिश क्या करो, आपका नाम और जो रोल नंबर है उसको फिल करो। OMR fill करते वक्त थोड़ा सा ध्यान दिया करो कि आप कंप्लीटली फिल कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ठीक है। कोशिश इस तरह से करा करो। सबसे पहले क्या करना है आपको, नाम और रोल नंबर फिल करना है। नेक्स्ट जो बात होती है बेटा, आप इस चीज को ध्यान रखना, क्वेश्चन जब आप अटेम्प्ट करो तो हमेशा कोशिश किया करो छोटे क्वेश्चन से बड़े क्वेश्चन की तरफ जाया करो। शॉर्ट क्वेश्चंस जो है ना, क्योंकि आप ये चीज़ तो लॉजिक वाली बात है कि कुछ छोटे क्वेश्चंस को पढ़ने में, अटेम्प्ट करने में, समझने में कुछ डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं तभी वो शॉर्ट क्वेश्चंस माने एकदम डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं। तो सबसे पहले आप शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, फिर लॉन्ग। क्यों ये मैं बोल रही हूँ? क्योंकि आपका जो है ना इसमें टाइम बचेगा, रिड्यूसेस टाइम, टाइम बचेगा बेटा। दूसरा क्या होगा कि ये लगभग जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं वो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं, आप देखते ही टिक लगा सकते हो, ठीक है। क्लियर हुआ? टाइम बचाता है आपका ये, समझ में आया? तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद आप लॉन्ग क्वेश्चंस पे जा सकते हो कि आपने मान लो सेक्शन ए उठाया, उसमें जितने शॉर्ट क्वेश्चन है आप करते चले गए, फिर आप लॉन्ग क्वेश्चन पे आए। क्लियर? तो ऐसा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि स्टार्टिंग में कोशिश किया करो, जो स्टार्ट होता है जब पेपर, उस टाइम पे आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बचा सकते हो उतने ज़्यादा से ज़्यादा हमें टाइम बचाना चाहिए।
क्लियर? तो छोटे क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि लाइन से सारे ही शॉर्ट क्वेश्चन कर दो, जो आपको आते हो उनको अटेम्प्ट कर दो। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपको आते हैं वो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं। लगभग बच्चों को शॉर्ट क्वेश्चंस आसानी से देख के आ जाते हैं, तुरंत टिक लगाते हैं, टाइम बचता है। इसीलिए इस फ्रिक्वेंसी से करा करो, आपका मैक्सिमम टाइम सेव होगा। क्लियर? दूसरी बात बेटा क्या है, सीक्वेंस ऑफ सब्जेक्ट। जनरली ऐसा आपको बोला जाता है और आप भी ऐसा समझते हो, मैं भी कहीं ना कहीं ये बात बोलूंगी कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट बायो को पहले चूज करते हैं। तो सीक्वेंस बेटा अगर आप चाहो तो पहले बायो कर लो, दूसरा बेटा केमिस्ट्री कर लो, ठीक है, तीसरा फिजिक्स कर लो। ये बात मैं क्यों बोल रही हूँ आप ज़रा थोड़ा सोच के देखना। पहली बात तो बायो में थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, कुछ ही होंगे जो न्यूमेरिकल बेस्ड होंगे, जो जैसे जो आपके चैप्टर्स हो। तो ये जो है ये आपका टाइम कम लगाता है, मैक्सिमम आपका सिक्सटी या चलो फिफ्टी टू सिक्सटी मिनट में बोलूँ, फिफ्टी टू सिक्सटी मिनट में आपका सेवेंटी भी जा सकता है, ठीक है, बायो हो जाता है लगभग एक घंटे के अंदर अंदर की हम बात करते हैं, फिफ्टी सिक्सटी बात करो, ठीक है, एक घंटे के अंदर अंदर हमको बायोलॉजी सेक्शन कंप्लीट करना होता है जो कि पॉसिबल होता है। तो कोशिश ये करो बेटा, जब आप पेपर स्टार्ट करो, स्टार्टिंग के टाइम पर जितना ज़्यादा आप टाइम सेव कर पाओ उतनी अच्छी बात होगी। क्यों? फिजिक्स अगर आप पहले करने बैठ गए तो न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, समझने वाले, दिमाग लगाने वाले क्वेश्चंस होते हैं, सॉल्व करने वाले होते हैं, तो ये चांसेस ज़्यादा होते हैं कि इस वाले सेक्शन में बच्चे को ये हो सकता है कि डिफिकल्टी आए। और स्टार्टिंग में ही बच्चा अगर पैनिक होने लगेगा, प्रेशर लेने लगेगा, अनबैलेंस फील करेगा, उसको ये लगेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हमें आ नहीं रहे हैं, अगर ऐसा होता है या टाइम ज़्यादा लग रहा है, तो वो स्टार्ट ही, जब पेपर स्टार्ट कर रहा है तभी वो डिमोरलाइज हो जाएगा। तो हमेशा कोशिश ये करना, उन क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना जो आपको परफेक्टली आते हो। सीक्वेंस उन्हीं क्वेश्चन का रखना जो क्वेश्चंस आपको आते हैं, आते जा रहे हैं, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। आप ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर स्टार्ट में वो क्वेश्चंस कर रहे हो जो आपको आते चले जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बायोलॉजी में ऐसा होता है कि लगभग सारे ही क्वेश्चंस हमको आ जाते हैं, इसीलिए मैं बायो पहले कह रही हूँ। तो आगे आप देखोगे जो क्वेश्चंस डिफिकल्ट है, जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है या जिसमें प्रॉब्लम हो रही है कि हाँ ये नहीं आएगा, वो भी आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। शायद थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगे, एक मिनट से डेढ़ मिनट लग जाए, लेकिन उसको भी कर लोगे। कब? जब स्टार्टिंग में आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता रहेगा कि हाँ भाई हमसे तो सब हो रहा है, तो जो क्वेश्चन नहीं आ रहा होगा वो भी आ जाएगा और उसको भी आप बहुत अच्छे तरीके से कर लोगे। ये होता है पॉजिटिव पॉजिटिविटी, एक माइंड सेट कर लेना, अपने अंदर एक ऐसी जनरेट कर लेना पावर। समझ में आया? क्लियर? तो कोशिश करना शॉर्ट से लॉन्ग करने की, या वो सब्जेक्ट पहले अटेंड करना जो आपको आता है। मैं सजेस्ट करूंगी कि बायोलॉजी सेक्शन, उसमें भी जूलॉजी बॉटनी जो आपको आता है उसको पहले अटेम्प्ट करना, फिर केमिस्ट्री पे आना, फिर फिजिक्स पे आना। क्लियर?
सबसे ज्यादा टाइम जो देना बेटा physics, then chemistry, then bio. Bio तो आप एक घंटे के अंदर अंदर लगभग 50 मिनट तक अगर आपने सॉल्व कर लिया तो वेल एंड गुड है। ओके, आपका आगे के लिए टाइम सेव करेगा। नेक्स्ट बात जो है बेटा, attempt question with full attention. क्या मतलब है मैम, क्या कहना चाह रहे हो? मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अक्सर बच्चे क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं बहुत जल्दी जल्दी, तुरंत तुरंत कर ले। थोड़ा बेटा रिलैक्स रहना, रिलैक्स रह के थोड़ा टाइम लेके, जितनी ज़रूरत है उस क्वेश्चन पे उतना टाइम लेके करो। अपन को रेस नहीं लगाना है, अपन को ये नहीं करना है कि हम जितनी जल्दी हो सके कर लें। अपन को पूरा टाइम यूटिलाइज करना है एक परफेक्ट टाइम मैनेजमेंट के साथ। तो कोशिश ये करो कि जो क्वेश्चन आपको दिया गया है उसको प्रॉपर पढ़ो। जो चारों ऑप्शंस हैं बेटा, 1 2 3 4, जो चारों ऑप्शंस हैं उसको कंप्लीटली पढ़ो पढ़ो, अंडरलाइन कर लो। अंडरलाइन अगर नहीं अलाउ है तो आप क्या करो, ध्यान दे के पढ़ो कि क्या चीज़ है, क्या लिखी है। समझ में आया? तो क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से पढ़ो, रिलैक्स रह के पढ़ो, ये मत सोचो कि टाइम निकला जा रहा है। पहले जो सबसे पहले आप क्वेश्चन पढ़ो उसको बहुत ध्यान दे के पढ़ो, चारों ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ो। अक्सर बच्चे क्या करते हैं, पहला ऑप्शन पढ़ लिया, हाँ भाई ये सही हो, यही हो गया। हो सकता है इससे मोर अप्रोप्रिएट, अक्सर नीट में ऐसा भी होता है बेटा कि चार ऑप्शन दिए उसमें से आपको ऐसा होगा जब चारों पढ़ोगे कि दो ऑप्शन सही है, तो जो मोस्ट अप्रोप्रिएट होता है हमें उस पर टिक लगाना है। समझ में आया? तो चारों ऑप्शंस को ध्यान से हमको पढ़ना है। क्लियर? दूसरी बात बेटा है टाइम मैनेजमेंट, कि हमें फिजिक्स को कितना टाइम देना है, केमिस्ट्री को कितना टाइम देना है, बायोलॉजी को कितना टाइम दे रहा है। जैसे मैंने अभी आपको बात करी, बायोलॉजी की बात करी हमने, तो हमने बोला लगभग 50 मिनट, 40 मिनट या 60 मिनट, 40 50 या 50 60 ऐसे रख सकते हो, ठीक है, एक घंटे के अंदर। अगर उससे ज़्यादा टाइम लग रहा है तो वहीं रुक जाओ, आगे इन पे और इन पे आ जाओ, ठीक है, इनको टाइम दो जितना भी सेट है। समझ में आया? तो एक टाइम लिमिट होती है, उसमें वो पेपर करो। नहीं हो रहा है उतने मिनट में तो आगे बढ़ जाओ दूसरे सब्जेक्ट पे। जब अपन रिवाइज करेंगे, जब हम दोबारा से पेपर देखेंगे तो कर लेंगे। समझ में आया? पर जितना टाइम उसको दिया एटलीस्ट उतने टाइम के अंदर करने की कोशिश करो। क्लियर? दूसरा पॉइंट है बेटा, रफ पेज जो होता है ना, जैसे मान लो फिजिक्स का क्वेश्चन नंबर 10 हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, इसको हमने सॉल्व किया, हमने जो रफ पेज यूज किया हमने यहाँ यहाँ सॉल्व कर लिया, हमको आंसर नहीं आया, हम दूसरे क्वेश्चन पे बढ़ गए। क्यों? क्योंकि हमारा जो आंसर है वो नहीं आया। अब जब हम रिवाइज करने बैठ रहे हैं, हम दोबारा 10 क्वेश्चन पे आए, आए ना, अब दोबारा जब हम 10 क्वेश्चन पे आए तो हमें देखना है कि हमने किस रफ पेज पे ये क्वेश्चन किया था।
अब अगर आपने वो चीज़ ढंग से नहीं करी है, कहीं पर भी छोटा मोटा लिख दिया है या वो दिख नहीं रहा है कहाँ है, मिल नहीं रहा है, तो आप उसको पन्ना पलटते रहोगे। हो सकता है इसी इसी जो आपने पहले सॉल्व किया है इसी से आपको हेल्प मिले, आंसर मिले, टाइम बचा ले अगर आप इसको देख लो। तो जहां पर आप रफ वर्क कर रहे हो उसको भी थोड़ा सीक्वेंस से रखो। लाइक अगर आपका ये पेज है बेटा तो सीक्वेंस से रखो, ऐसा नहीं थोड़ा यहाँ कर दिए, थोड़ा यहाँ कर दिए, थोड़ा। अक्सर मैं भी करती थी, मैं जब एग्जाम देती थी तो मैं भी ऐसे करती थी कि पूरे पेज में यहाँ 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 कहीं भी थोड़ा सा सीक्वेंस में रखो। अपन को कॉपी सजानी नहीं है, लेकिन इतना करना है कि कल को अगर हम, कल को मतलब बाद में अगर हम पलट के आए उस क्वेश्चन पे तो वो चीज़ हमें अपनी जगह पर दिख जाए। टाइम बचाएगी ये चीज़। सारा खेल टाइम मैनेजमेंट का है नीट के पेपर में। आपको क्या लगता है कि जो बच्चा दो मार्क्स से, तीन मार्क्स से, एक मार्क्स से रह जाता है, क्या उसने पढ़ाई नहीं करी? पढ़ाई करी है, पर वो प्रेशर नहीं झेल पाया, वो टाइम मैनेज नहीं कर पाया, वो ये सारी चीज़ें नहीं कर पाया जो भी आप सुन रहे हो। क्लियर? तो यही चीज़ हमको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखो बेटा, now solve, now solve your circle question. जैसे भी मैंने बोला कि दसवें क्वेश्चन हमें नहीं आ रहा था, हमने इसको सर्किल किया था कि हम बाद में आएंगे। अब आपका पूरा पेपर हो चुका है, जो आपका टाइम है, आपके पास टाइम बचा है, लगभग थर्टी मिनट का टाइम बचा होना चाहिए उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। लगभग बेटा thirty minute, thirty to thirty five minute आपके पास होने चाहिए सर्किल्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। सर्किल्ड क्वेश्चंस क्या होते हैं? वो क्वेश्चंस जो आपको पढ़ते वक्त, करते वक्त नहीं आ रहे, टाइम बचाने के चक्कर में आपने सर्किल कर दिया कि हम इसको बाद में करेंगे, तो उनके लिए इतना टाइम लगभग होना चाहिए। फोर्टी मिनट्स है तो और अच्छी बात है अगर आपने वहां पहले टाइम मैनेज किया है। ठीक है, कोशिश ये करना कि बायो में जितना ज़्यादा सेव कर पाओ टाइम उतना ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। क्लियर? तो जो सर्किल क्वेश्चन है उनको सॉल्व करो, उसमें भी तीस से पैंतीस मिनट में आपको सारे सर्किल क्वेश्चन देखने हैं, समझने हैं। क्लियर? चलो दूसरी बात है, be attentive with your OMR fill. अगर ए ऑप्शन आ रहा है बेटा तो ए ही वाले पे आपको सर्किल करना है, ये ध्यान रखना, बी सी पे मत कराना। तो ओ एम आर जब फिल करोगे बहुत अटेंटिव रहना कि आप क्या कर रहे हो। हो सकता है ये क्वेश्चन गलत हो जाए आपका, फिल गलत कर दो, आता सही है तो ये तो जाएगा, सही से भी मार्क्स लेके जाएगा। तो इस चीज को ध्यान रखना, अटेंटिव रहना। अटेंटिव कब तब रहोगे आप अपने हर एक क्वेश्चन पे, हर एक पेपर पे, हर एक ओ एम आर फिलिंग पे, तभी जब आप टाइम मैनेज कर पाए हो। और टाइम मैनेज कब कर पाते हो? जब आप रिलैक्स रह के पेशेंस से, प्रेशर है पर तब भी पेशेंस में हो, पेपर करते हो। क्लियर?
लास्ट बात है बेटा रिवीजन। आपकी पढ़ाई के वक्त आप कोई भी काम कर रहे हो, सब चीज़ में रिवीजन सबसे ज़रूरी होता है। कितना भी कुछ कर लो, कितना भी पढ़ाई कर लो, रिवीजन नहीं किया है, जो पढ़ा है उसको दोहराया या देखा नहीं है तो कोई मतलब नहीं है, व्यर्थ है आपकी पढ़ाई। सेम यहाँ पेपर की भी बात करें तो आपके पास लगभग 10 मिनट या 15 मिनट या 5-10 मिनट, तो 10 मिनट तो होने ही चाहिए आपके पास जो आपने पढ़ा है उसको देखने की। कोई क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है कि जो हमें आता था हमसे छूट गया है, या कोई क्वेश्चन ऐसा तो है नहीं कि जिसको हमने सर्किल किया था पर हम देख नहीं पाए, हो सकता है आ रहा हो आपको दोबारा, ठीक है। सॉल्व करने नहीं बैठना, बस देखना है कि आते हुए क्वेश्चन छूट तो नहीं रहे, और आपको ओ एम आर अपनी चेक करनी है कि सारे क्वेश्चंस हमने जो हमें आते थे लगाए हैं कि नहीं लगाए हैं। कभी-कभी होता है कि क्वेश्चन स्किप हो जाता है, वो आर में फिल नहीं कर पाते। तो बेटा कुछ ऐसी सिली मिस्टेक्स हैं, अक्सर बच्चे बोलते हैं ना कि सिली मिस्टेक हो गई, यही है वो सारी सिली मिस्टेक्स जो आप ध्यान नहीं देते हो। समझ में आया? तो ये सारी चीज़ें थी जो आपको ध्यान रखनी है अपने पेपर में। मुझे पूरी उम्मीद है बेटा कि आप इस चीज़ को समझोगे, करोगे, प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें पॉसिबल है आपके लिए करने के लिए। आपका पेपर है, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी पढ़ाई है, आपकी रैंक, आपको कॉलेज मिलेगा, सब चीज़ें आप हैं, आप डॉक्टर बनोगे, तो सारी चीज़ों की जिम्मेदारी लेनी है। हम सभी टीचर आपके लिए खड़े हैं बेटा, आपको समझाने के लिए, बताने के लिए हर एक चीज़ आपको ध्यान देना है, आपको अडेप्ट करना है। क्लियर? समझ में आया? तो ये सारी चीज़ बेटा ध्यान रखना, पेपर बहुत अच्छे से करना, रिलैक्स रहना, पेशेंस रखना, काम रहना, ऑक्सीजन इनटेक करते रहना, थोड़ा बहुत लाइट फूड लेना, ऐसी कुछ सारी चीज़ें हैं। निगेटिव लोगों से जो आपकी एनर्जी डाउन करें उनसे ज़रूर दूर रहना, जो आपके हाथ में है एटलीस्ट आप उतनी चीज़ें ज़रूर करना। तो ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत अच्छे से पेपर करना, मेरी बेस्ट विशेज़ हमेशा आपके साथ है। Thank you so much.